आज के smackdown में बहुत सारी कमाल की चीज़ें हुई। सबसे पहले जो है John Cena ओपन करते हैं शो को, वो कहते हैं welcome है सभी का सीज़न प्रीमियर में, लेकिन तभी Roman Reigns का थीम सॉन्ग प्ले होता है, क्राउड बू करता है एंड Roman Reigns को नए चैलेंजर मिलते हैं उनके, John Cena इंट्रोड्यूस करते हैं एंड वो होते हैं अपने LA Knight. एंड यहाँ पर से John Cena ने जो LA Knight को इंट्रोड्यूस किया as Roman Reigns next challenger. तो इसके बाद जो यहाँ पर दोनों के बीच थोड़ा सा जो है माइक पे टॉक होता है एंड इसके बाद जो है जिमी अटैक करते हैं अपने LA Knight पर, लेकिन इसके बाद जो है यहाँ पर सोलो एंड सोलो सिको एंड जो अपने LA Knight है इनके बीच मेन इवेंट के लिए मैच प्लान होता है एंड Roman Reigns यहाँ पर से हमें निकलते हुए दिखा देते हैं। तो ओपनिंग कुछ इस तरीके से wwe ने करी है एंड मेन इवेंट में भी चीज़ें होनी होती है। फिर हमें इसके बाद जो यहाँ पर ये सेगमेंट एंड होता हुआ दिखाई देता है एंड साथ ही में हमें शो के ऊपर आज जो है आते हुए दिखा देते हैं ट्रिपल एच, जो कि अपनी एक स्पेशल अनाउंसमेंट करने वाले होते हैं। वो अपने जो यहाँ पर एडम पियर्स हैं उनको रॉ का जनरल मैनेजर बना देते हैं एंड निक एल्डिस को जो है smackdown का जनरल मैनेजर बना देते हैं एंड केविन ओवेंस को अब smackdown पर ट्रेड किया है यहाँ पर निक एल्डिस ने। एंड यस, अब officially Kevin Owens and Sami Zayn separate हो चुके हैं। इसके बाद अपने सैमी ज़ेन ने भी Twitter पर प्रोफाइल ब्लैक करी है एंड फिर मेन इससे इसके बाद होता है अपने जो केविन ओवेंस सॉरी जो अपने होता है कोडी रोड्स का मैच टैग टीम का, इसके अंदर वो टाइटल को रिटेन करते हैं। एंड इसके बाद जब ये जा रहे होते हैं जिमी सॉरी जे एंड अपने कोडी रोड्स, तो तब उनको कन्फ्रंट करते हैं Roman Reigns. एंड यहाँ पर Roman Reigns आते हैं, Roman Reigns and Cody Rhodes एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं, स्टे डाउन होता है इनका। एंड यहाँ पर जो है इससे पहले जिमी जे की तरफ देखते हैं, सोलो सिकोआ भी होते वहाँ पर कोडी रोड्स भी होते, लेकिन यस इन दोनों का फेसा बहुत तगड़ा टीज था। क्या ये रेसलमेनिया 40 में मैच हो रहा है? वेल, ऐसा ही कुछ जो है बैक स्टेज पर Jade Cargill and Charlotte Flair का भी हमें फेस ऑफ दिखा देता है। एंड ट्रिपल एच दोनों को जो है यहाँ पर ट्रिपल एच दोनों के बीच जो यहाँ पर होते हैं, जो कि यहाँ पर इन दोनों को जो साइड करते हैं। मतलब ये फिलहाल कुछ जो है आज हमें दो फेस ऑफ तगड़े दिखाई देते हैं। एंड फिर मेन इवेंट में Solo Sikoa and LA Knight का मैच होता है, जिसमें क्लीन हराते हैं अपने LA Knight Solo Sikoa को। मैच में जिमी आते हैं तो जिमी पर अटैक करते हैं अपने John Cena, लेकिन इसके बाद जो है मैं ये चीज़ दिखा देती कि LA Knight विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, तो तभी पीछे से एक स्पीयर आउट ऑफ नोवेयर लगता है एंड Roman Reigns अपनी टाइटल लेते हैं एंड अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप को रीच करते हैं। तो इससे क्लियर आइडिया पता चल चुका है कि Roman Reigns का नेक्स्ट चैलेंजर Crown Jewel के लिए होने वाला है अपने LA Knight. तो ये फिलहाल कुछ चीज़ें होती, काफ़ी कमाल का smackdown था।
एंड अब let's see कल कितनी व्यूवरशिप आती है smackdown की। एंड अब अपडेट्स की बात करते हैं। एंड पहले ही Randy Orton की update की बात करते हैं। तो Randy Orton के रिटर्न के लिए और गुड न्यूज़ है, बहुत यहाँ पर टाइम से Randy Orton की update आ रही है। एंड बताया जा रहा है Randy Orton अभी रेडी भी है। एंड अब Randy Orton का रिटर्न बताया जा रहा है wwe शायद जो है सर्वाइवर सीरीज तक Randy Orton का रिटर्न कर सकती है। फाइटफुल सिलेक्ट का कहना है कि Randy Orton का रिटर्न सर्वाइवर सीरीज़ तक हो सकता है, या तो सर्वाइवर सीरीज़ में भी चांसेस है कि हो सकते हैं, उससे पहले भी हो सकते हैं। एंड उससे पहले क्राउन जूल भी आ रहा है, तो क्या wwe वहाँ पर भी रिटर्न कर सकती है, क्योंकि wwe को रिटर्न करवाना हो तो पे पर व्यू क्राउन जूल भी है। सऊदी का शो है, wwe को लेजेंड्स चाहिए एंड रिटर्न करे Randy Orton का तो वो भी काफ़ी अच्छा सिनारियो हो सकता है। सर्वाइवर सीरीज़ भी काफ़ी अच्छा प्लेस है, लेकिन उसके लिए कोई और बड़ा रिटर्न प्लान है वैसे। वेल, देखते हैं, लेकिन Randy Orton का रिटर्न हमें जल्दी दिखाई दे सकता है। एंड अगले हफ्ते शायद वो जो है, सॉरी अगले मंथ के अराउंड वो कुछ रिटर्न कर सकते हैं, सर्वाइवर सीरीज़ हो रहा है तो let's see क्या चीज़ें हमें दिखा देते हैं। एंड ऑल्सो अपने लोगन पॉल भी रिटर्न करने वाले हैं। वैसे कल लोगन पॉल का बॉक्सिंग मैच होने वाला है जो कि काफ़ी काफ़ी हाइप्ड मैच है। और यहाँ पर बात करें उनके रिटर्न की तो बताया जा रहा है कि उनका रिटर्न होने वाला है सऊदी अरेबिया के शो के लिए एंड वो शायद वहाँ पर कम्पीट भी कर सकते हैं, ऐसा फिलहाल बताया जा रहा है। लेकिन ये पोस्टर देख सकते हो, नया सऊदी अरेबिया का क्राउन जूल का पोस्टर है जिसमें Seth Rollins, John Cena, Cody Rhodes, LA Knight, Roman Reigns and अपने लोगन पॉल फीचर है। तो यहाँ पर ये देख सकते हो, जैसे और भी कंफर्मेशन पता चलती है कि लोगन पॉल होंगे अपने क्राउन जूल का पार्ट। तो ये फ़िलहाल कुछ लोगन पॉल के बारे में update है कि वो होने वाले हैं शायद अपने क्राउन जूल 2023 का पार्ट। अब देखते हो किसके अगेंस्ट कम्पीट करते हैं एंड कल उनके मैच के अंदर क्या चीज़ें होती हैं। एंड ये फ़िलहाल कुछ उनके बारे में बातें हैं। वेल, हम लोग अब आखिर में बात करते हैं अपने cm Punk के बारे में। तो क्या आज हमें cm Punk का टीज दिखाई दिया एंड क्या वो टीज खुद Roman Reigns ने किया? क्योंकि Roman Reigns जब आज smackdown पर आते हैं तो वो John Cena को कहते हैं जॉन बॉय। एंड यहाँ पर ये सेम लाइन जो है cm Punk ने इससे पहले जो है प्रोमो में यूज़ करी थी कि वो जो है John Cena को जॉन बॉय उन्होंने करके बोला था। एंड इतना ही नहीं बल्कि जो अपने cm Punk हैं उनको ऑरलैंडो में भी स्पॉट किया गया है, ये आप फोटो देख सकते हो। लेकिन यहाँ पर वो ऑरलैंडो फ्लोरिडा परफॉर्मेंस सेंटर के लिए नहीं गए थे बल्कि वो किसी इवेंट के लिए बत-, गए थे बताया जा रहा है। तो परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस सेंटर भी गए होंगे, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ फ़ोटो ऑरलैंडो फ्लोरिडा की। लेकिन बताया जा रहा है कि विंस मैकमैहन ने उनके रिजेक्ट, wwe return को रिजेक्ट किया है। अब इसके बारे में ज़्यादा कोई मैं आपको कंफर्मेशन बता नहीं सकता, एक जस्ट मुझे Twitter पर न्यूज़ दिखाई दी। लेकिन यहाँ पर जो है रेसल फीचर जो है ट्वीट डालता है कि अपने डेव मेल्जर ने कहा कि wwe के अंदर कोई भी cm punk के टॉक्स अभी नहीं चल रहे हैं एंड जो टीजर्स वगैरह है वो कोई भी cm punk के टीजर्स नहीं है। इसको ज़ेरो न्यूज़ रीट्वीट करके कहता है कि जो है यहाँ पर wwe जो है ऐसा कर रही है कि बिना कोई रीजंस के कि वो cm punk के टीजर्स कर रही है। एंड यहाँ पर वो कहते हैं see you in Chicago Philadelphia, यानी कि उनका कहना है कि शिकागो में देख लेते। तो ज़ेरो न्यूज़ के अकॉर्डिंग तो लग रहा है cm punk आने ही वाले रेसल सर्वाइवर सीरीज फिलाडेल्फिया में। बाकी अब देखते हैं क्या cm punk का रिटर्न वहाँ पर होता है या फिर नहीं। बिना बात के wwe teasers क्यों ही देगी वो भी खुद cm punk के। वेल फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।